नमस्कार दोस्तों, मैं Manoj शुक्ला स्वागत करता हूं आप सभी का। और अभी अभी SAIL की एक यूनिट जिसका नाम है Bokaro Steel Plant, उसमें 108 वेरियस वैकेंसीज खुली हुई हैं। ये एग्जीक्यूटिव भी हैं और ये NON-EXECUTIVE Post भी है। अब जिसमें जैसे कि आपने सुना होगा Operator cum Trainee हो गया है ना, टेक्नीशियंस Trainee हो गए, फोरमैन हो गए, तो इन सब पर जो वैकेंसीज खुली हैं, कितनी कितनी पोस्ट है, उन सब पे चलिए बात शुरू कर देते हैं फटाफट से। तो देखिए, पहले तो आपको ध्यान रखना है, जैसे मैंने आपको बताया 108 वैकेंसीज हैं, है ना, Total vacancies है ना, Total vacancies जो हैं वो कितनी है भाई साहब, 108 हो गई है आपकी। अब इसी में एग्जीक्यूटिव पोस्ट भी हैं, ये हाई पेड जॉब्स हैं ये सारी सारी, है ना, और एक आपकी NON-EXECUTIVE है, तो इसमें ही जो है आप अप्लाई कर सकते हैं। कहीं कहीं पे एक्सपीरियंस मांगा है, कहीं कहीं पे एक्सपीरियंस नहीं मांगा है, उस पर अपन बहुत अच्छे डिटेल में चर्चा करेंगे। ये फॉर्म अभी ओपन नहीं हुआ, चिंता मत करिए, है ना। देखिए ये क्या है, मेन तो SAIL है, Steel Authority of India Limited. इसकी बहुत सारी ब्रांचेज है, जैसे Bhilai steel plant, Bokaro steel plant, Durgapur steel plant, इसको हो गई, और बहुत सारी भैया बहुत सारी यूनिट है, 9 7 8 करीब करीब इनकी यूनिट है। तो अभी जिसमें ये जो जॉब ओपन हुई है ना, ये है अपना Bokaro Steel Plant है ना, Bokaro Steel Plant, ये झारखंड में, कहाँ पर है, झारखंड में। चलिए ठीक है, तो शुरू करते हैं अब जल्दी से इसके बारे में सब कुछ जानना, बाकी तो ये सब आप पढ़ सकते हैं कि भैया क्या क्या ये करती है। चलिए तो देखिए, अब यहाँ पर क्या है ना, मेरे सामने जो अभी आप यहाँ पर देख रहे हो ये है एग्जीक्यूटिव वाला, ठीक है ना, EXECUTIVE CADRE है ये। तो इसमें आप देख सकते हैं, पहले तो मेन मेरा ध्यान रहेगा NON-EXECUTIVE, क्योंकि इसमें क्या है ना, ये बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस लोगों के लिए मेन जो है वो NON-EXECUTIVE है। तो मैं इसमें जल्दी से बता करके आगे चले आ रहा हूँ, बस पोस्ट आप देख लेंगे, जैसे सीनियर Consultant हो गया, Consultant हो गया, या फिर सीनियर Medical Officer हो गया। तो सीनियर Consultant के लिए न्यूरो सर्जरी और न्यूरो सर्जरी में है एक पोस्ट है, वो भी General की है, ठीक है। ई फोर आपका ग्रेड पड़ेगा। Consultant या सीनियर Medical Officer के लिए ई थ्री ई टू जो भी पड़ जाए, है ना। इसमें क्रिटिकल केयर के लिए एक है, पेडियाट्रिक्स के लिए एक है, मेडिसिन के लिए एक पोस्ट खाली है, जिनमें से दो General में है और एक आपका इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन में है ना। और एक पोस्ट आप देखेंगे आ, आ, इनके लिए भी वन हैंड, मतलब एक हाथ से अगर दिव्यांग हैं आप तो उनके लिए भी, तो एक EWS के लिए, एक दिव्यांगजन के लिए। ऐसे ही आप अगर नीचे जाएंगे थोड़ा सा तो आप देखेंगे Medical Officer, वो ऊपर वाले तो सीनियर Medical Officer थे, उनकी सैलरी भी अस्सी हज़ार नब्बे हज़ार रहेगी, फिर इधर आ जाएगी सत्तर हज़ार के आसपास। तो यहाँ पर ये ई वन ग्रेड लगता है, देख रहे हो ग्रेड कम हो रहा, वहाँ ग्रेड बढ़ गया था। तो ओ एच एस और ये असिस्टेंट मैनेजर सेफ्टी वाला भी है, इसके लिए बताऊंगा बी बी टेक कुछ चाहिए होता है असिस्टेंट मैनेजर सेफ्टी बनने के लिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कितनी कितनी पोस्ट General के लिए, एस सी के लिए, एस टी के लिए, OBC के लिए और EWS के लिए एक है, और पर्सन विद बेंचमार्क डिसेबिलिटी है ना, ये इनके लिए भी एक है, ठीक है, वो भी असिस्टेंट मैनेजर में है ये। तो इसको थोड़ा सा देख लेना आपको। अच्छा, ये जो vacancy है ये सिर्फ Bokaro Steel Plant में नहीं है, जो झारखंड की जो माइंस है, अब उनकी माइंस कहाँ कहाँ पर है मैं आपको बता देता हूँ। जैसे इनकी ये देखिए माइंस जो है झारखंड की, जैसे किरीबुरू हो गया है ना, मेघाहातुबुरू हो गया, गुआ हो गया, मनोहरपुर हो गया, तो यहाँ पर माइंस हैं। तो जो Bokaro Steel Plant में सिलेक्ट होंगे वो बोकारो में जॉब करेंगे, जो इन माइंस के लिए सिलेक्ट होंगे, माइंस के लिए अगर आप अप्लाई करोगे तो इन माइंस में आपका सिलेक्शन होगा, है ना। तो ये माइंस मैंने नाम बता दी, सब है झारखंड में ही, ठीक है। अब आ जाते हैं मेन भैया NON-EXECUTIVE Post है, वो जरा ध्यान से देखना। जैसे Operator cum Technician हो गया या अटेंडेंट कम Technician हो गया, फर्क ये होता है, देखिए Operator cum Technician के लिए ना आपको टेंथ के साथ डिप्लोमा मांगता है, ये क्या बोलता है, ये डिप्लोमा होना चाहिए, ठीक है। और बताऊंगा किसमें चाहिए भी, आप चिंता मत करिए। और इसमें क्या है ना, टेंथ के साथ बोलते हैं आईटीआई चाहिए, तो देखिए ये फर्क पड़ता है, यानी डिप्लोमा होल्डर वाले सारे Operator के लिए अप्लाई कर सकते हैं और अटेंडेंट के लिए आईटीआई जिनके पास है वो अप्लाई कर सकते हैं। जिन्होंने आईटीआई किया है वो अटेंडेंट के लिए अप्लाई करो। अब जिनने भैया आईटीआई भी किया, डिप्लोमा किया, तो डिप्लोमा के हिसाब से आप Operator में अप्लाई करिए, ठीक है। हालांकि इन्होंने कह दिया कि आप एक से ज़्यादा फॉर्म भर सकते हैं, लेकिन फिर भी इन्होंने एक बात और कही है कि देखिए इससे मैसअप होगा तो आप एक ही फॉर्म भरें, इन्होंने साफ साफ बताया। तो मेरी भी यही राय है कि भैया एक ही फॉर्म भरना, चाहो तो दो भर सकते हो, लेकिन अलग अलग सेपरेट सेपरेट भरना है तो भर के देख सकते हो आप, ठीक है। पर आखिरी अगली लाइन में यही लोग दिक्कत बोलते हैं कि हो जाएगी, तो पर भाई मैं कैसे बोल दूँ आपको श्योर तरीके से, इसलिए आप भैया एक ही फॉर्म भरो जिसके लिए आप लायक समझते हो अपने आप को, ठीक है। अरे इसमें अगर नॉन एग्जीक्यूटिव में झारखंड ग्रुप ऑफ माइंस में देखें, वही जो मैंने गोवा वो, वो सब बताया थे आपको, इसमें देखिए Mining Foreman हो गया, Surveyor की पोस्ट खाली है, यहाँ पर भी Operator cum Technician Trainee Mining के लिए, Operator cum train Technician Trainee electrical के लिए, और ये जो Operator cum Technician Trainee है ना, इसे ओ सी टी टी बोलते हैं शॉर्ट में, है ना, Operator cum Technician Trainee, तो Mining के लिए, और ओ सी टी टी एक और कौन, इलेक्ट्रिकल के लिए। ऐसी Mining Mate की खाली है और ऐसी अटेंडेंट कम Technician Trainee की खाली है, ठीक है। तो कैटेगरी वाइज मैं ये नहीं बताने जाऊंगा, आप यहाँ पे देख सकते हैं इसको अच्छे से। अब आगे चलते हैं, है ना। और इन्होंने ये बात और कही है कि भाई जैसे एस सी एस टी वाले जो देखो सारे हाईलाइट कर लिए जितने मेरे मेन पॉइंट है जो आपको पता होना चाहिए, जितने भी S C S T O B C वाले हैं तो वो लोग ना General की सीट से भी अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन वो तभी होगा जब आप उनकी एलिजिबिलिटी फिर जो General की होती है वो आप फुलफिल करते हो, ठीक है ना। जैसे परसेंटेज बोल दिया कि भैया पचास परसेंट चाहिए होता General कैटेगरी में, है ना, तो अगर आप उनकी सीट से भरना चाहते हो तो फिर आपको टेंथ का परसेंट जो है वो पचास परसेंट से ऊपर ही होना चाहिए, क्योंकि General के लिए तो उतना ही है ना। लेकिन अगर आप अपनी कैटेगरी से अपनाओगे तो आपको दस परसेंट कम हो जाता है, ये होता है कि चालीस परसेंट से आप उसे कर सकते हो, तो थोड़ा सा ध्यान रखना है आप, ठीक है ना। और एक बात इन्होंने साफ कही भाई, देखो सबको पता है इकोनॉमिक वीकर सेक्शन जो होता है और जो ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर होता है, इनको अपने कम्युनिटी सर्टिफिकेट देने पड़ेंगे। क्रीमी लेयर को तो कोई भी ओबीसी का छूट मिलती ही नहीं है भैया, तो क्रीमी लेयर नॉट एंटाइटल, देखो ओबीसी कंसेशन नहीं मिलता क्रीमी लेयर को, नॉन क्रीमी लेयर को मिलता है। तो आपके पास उसका प्रमाण पत्र होना चाहिए कि आप ओबीसी में नॉन क्रीमी लेयर में आते हो। और ऐसे ही ईडब्ल्यूएस वालों के पास अपना इनकम एंड एसेट सर्टिफिकेट उनका बनता है, वो होना चाहिए उनके पास, ठीक है ना। आगे बढ़ जाते हैं। अब देखिए ये क्या है, ये एलिजिबल, ये है एजुकेशन क्वालिफिकेशन। जैसे कि मैंने आपसे कहा था जो एग्जीक्यूटिव पोस्ट है, याद है मैंने सबसे बताया था Consultant, सीनियर Medical Officer, है ना। तो देखो इनकी एज अगर यहाँ पर आप देख सकते हो, है ना, कितनी कितनी है। अब देखो पढ़ाई तो ऐसा भैया पीजी डिग्री, एमडी, एमएस और डीएनबी एंड अपने रेलेवेंट डिसिप्लिन में उन्होंने किया हो, है ना, रिकॉग्नाइज्ड बाय एमसीआई, और मतलब देखिए इकतालीस साल से ऊपर नहीं होना चाहिए, लिमिट है, ठीक है। लेकिन अब आपको पता है कि छूट तो मिलती है, तो जैसे कि मान लो अगर आप एस सी एस टी वाले तो पाँच साल की छूट मिलेगी आपको, इसी मैक्सिमम में ऊपर चला छियालीस साल तक आपको देंगे। ओबीसी एनसीएल से आते हो तो फिर आपको तीन साल की, और पर्सन विद बेंचमार्क डिसेबिलिटी से आते हो दस साल की, ऐसी एक्स सर्विसमैन से आते हो तो कुछ ना कुछ छूट है। Departmental कैंडिडेट को जैसे दस साल की छूट मिली हुई है, तो ऐसे छूट मिली हुई है, तो वो लोग अप्लाई कर सकते हो। तो Consultant के लिए भैया तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए आपको किसी हॉस्पिटल वगैरह में। Medical Officer के लिए एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए किसी मेडिकल हॉस्पिटल में, ठीक है। और वही पीजी वगैरह आपने करके रखा हो, है ना, और क्रिटिकल केयर आपका ये सब जो डीएनबी मेडिकल वगैरह लिखा है, एनेस्थीसियोलॉजी, है ना, एक साल का है ना आपके पास होना चाहिए। पोस्ट डॉक्टरल सर्टिफिकेट होना चाहिए, है ना, ये भी ध्यान रखना है आपको। और फिर ये अड़तीस साल हो गया ना। Medical Officer के लिए चौंतीस साल हो गया। देखो कैसे एज कम होती जा रही है। Medical Officer के लिए पीजी नहीं मांगा, यहाँ पे एमबीबीएस की डिग्री मांग ली है, या डिप्लोमा कर लिया हो आपने इंडस्ट्रियल हेल्थ में, ऑक्यूपेशनल हेल्थ में, एएफआईएच यानी कि associate fellowship in industrial health में आपने अगर आपने किया हुआ है ना, किसी भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी इंस्टीट्यूट या मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया से या कहीं से भी, तो आप कर सकते हो, लेकिन एक साल का एक्सपीरियंस भी मांग लिया आपसे, ठीक है। अब आ जाओ सीनियर Consultant. अब ये देखो जरा, ये थे Consultant इकतालीस साल। अब यहाँ देखो सीनियर Consultant की जो एज होती है चौवालीस साल, फिर Medical Officer चौंतीस और असिस्टेंट मैनेजर सेफ्टी तेईस, ठीक है ना। तो इसमें M C H, D M, D N B आपने रेलिवेंट इस डिसिप्लिन से किया तो आप इसे भर सकते हैं। और Medical Officer चौंतीस साल से ऊपर नहीं होने चाहिए General वालों के लिए, बाकी सब छूट लगा लेंगे अपनी। इनको एमबीबीएस होना चाहिए इनके डिसिप्लिन से और एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। ऐसे सेफ्टी मैनेजर, असिस्टेंट मैनेजर अगर आपको सेफ्टी का बनना है तो तीस साल से आप ऊपर ना हो, General के अगर हैं तो, और बी बीटेक आपने पूरा कर लिया हो, आपने साथ में पीजी डिग्री करी हो या फिर आपने डिप्लोमा किया हो, लेकिन किसमें, इंडस्ट्रियल सेफ्टी में आपने किया हो, ठीक है ना। और आपके जो परसेंटेज रहे हैं वो सिक्सटी फाइव परसेंट रहे हो General वालों के लिए, और S C S T person with benchmark disability और Departmental लोगों के लिए पचपन परसेंट चल जाएगा ये। प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस होना चाहिए आपको किसी भी एग्जीक्यूटिव कैडर में दो साल का लगभग, नौ मतलब दो साल से कम तो नहीं होना चाहिए, तो असिस्टेंट मैनेजर के लिए लग गया। अभी याद रखना ये जितने मैंने बताया थे ये सारे एग्जीक्यूटिव। अब आ जाइए आपका काम आ गया, NON-EXECUTIVE आ गई पोस्ट, है ना, NON-EXECUTIVE जिसके लिए आप ताक करके बैठे हुए हैं कि भैया इसके बारे में हमें सुनना है, क्या है कैसा है। देखो तो पहला है, देखो मैं Operator cum Technician बार बार नहीं बोलूंगा, ओसीटीटी बोल देंगे अपन ज़्यादा हुआ तो, ठीक है, पर ठीक है अभी तो सुन लिया आपने। तो बॉयलर के लिए तीस साल, दसवीं पास होना चाहिए, मैंने कहा था ना, ये देखो जरा ध्यान से, तीन साल वाला डिप्लोमा किया हो मैकेनिकल से या इलेक्ट्रिकल से या केमिकल से या पावर प्लांट से या प्रोडक्शन से या इंस्ट्रूमेंटेशन से, तो आप इसे भर सकते हैं। कंडीशन ये है कि आपके पास plus first class boiler attendant certificate होना चाहिए।
ठीक है ना। और दसवीं में आपके पचास परसेंट आने चाहिए, मतलब होने चाहिए। अगर आपने क्वालिफाइंग जो परसेंटेज है दसवीं डिप्लोमा में आपके पचास परसेंट होने चाहिए दोनों में, याद रखना। और ये जनरल के लिए हो गया, और बाकी जो कैटेगरी जिनको छूट मिलती है वो चालीस परसेंट मार्क्स उनके होने चाहिए, ठीक। ये बस कोई एक्सपीरियंस नहीं मांगा। अगर आप अटेंडेंट कम के लिए अप्लाई करते हो तो दसवीं के साथ मैंने कहा था ना आईटीआई लेगा तो आईटीआई लग गया। और इसमें बस ये बोला second class boiler attendant certificate आपके पास होना चाहिए। पहले वाले में अगर आप Operator के लिए अप्लाई करोगे तो फर्स्ट क्लास बॉयलर सर्टिफिकेट चाहिए, लेकिन अटेंडेंट के लिए अप्लाई करोगे बॉयलर के तो फिर आपको सेकंड क्लास मांग लिया उन्होंने, और कोई एक्सपीरियंस नहीं है, यहाँ तो परसेंटेज की भी बार्गेनिंग नहीं है, मतलब कितना ही परसेंटेज चल जाएगा जब नहीं लिखा तो। अब जैसे देखो Operator cum Technician Trainee, ये आ गया ओ सी टी टी, इलेक्ट्रिकल है, ये नीचे वाला Mining है, अट्ठाईस साल है, देख लो आप यहाँ ध्यान से, बाकी जो छूट लगा लगा तो दसवीं के साथ तीन साल का एक्सपीरियंस मांग लिया। कैसे सिलेक्शन होगा भाई बताऊंगा, सिलेबस वगैरह सब आप डिस्कस करेंगे, है ना। और डिप्लोमा इलेक्ट्रिकल में होना चाहिए, तीन साल का डिप्लोमा। और यहाँ पर देखो बोला है दसवीं में पचास परसेंट और बाकी जो कैटेगरी वाले उनको चालीस परसेंट होना चाहिए। यही Mining के लिए अगर आप देखोगे सेम एज है, वही दसवीं और डिप्लोमा आपका तीन साल का Mining में होना चाहिए, और पचास परसेंट जनरल वालों के लिए, बाकी सबके लिए चालीस परसेंट परसेंटेज होनी चाहिए दसवीं में और डिप्लोमा में भी। Mining Foreman को अगर आप देखोगे तो अट्ठाईस साल वही एज है, है ना, और टेंथ के साथ वही डिप्लोमा Mining में करा हो उसने, और साथ में जो है वैलिड आपके पास माइंस फोरमैन सर्टिफिकेट भी होना चाहिए ऑफ कॉम्पिटेंसी फ्रॉम DGMS जो देते हैं वो वाले, है ना, और एक साल का एक्सपीरियंस भी मांगा भैया Mining Foreman के लिए। तो अब Mining जैसे काम भी है तो देखो यहाँ पे पचास परसेंट आपकी दसवीं और डिप्लोमा दोनों में होने चाहिए, और चालीस परसेंट बाकी जिनको छूट मिलती है उनके लिए। Surveyor की बात करें अट्ठाईस साल की मैक्सिमम एज है जनरल के लिए, बाकी सबके लिए छूट मिली है, है ना, जितनी इतनी उनकी कैटेगरी देती है उन्हें। और दसवीं के साथ तीन साल का डिप्लोमा लेकिन Mining में, या फिर डिप्लोमा अपने Mining एंड माइंस में किया हो, सर्वे में किया हो तो भी चल जाएगा, है ना। और विद माइंस Surveyor सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, ठीक है। और वही एक साल का एक्सपीरियंस मांग लिया, और दसवीं तो पचास परसेंट जनरल वालों के लिए, बाकी सभी कैटेगरी के लिए चालीस परसेंट हो गया। Mining Mate अट्ठाईस साल वही, और दसवीं के साथ Mining Mate सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए तो आप इसे भर सकते हैं, एक साल का एक्सपीरियंस है तो भर सकते हैं, दसवीं ईसवीं में परसेंटेज से कुछ लेना देना नहीं है। Attendant cum trainee technician trainee ये भी अट्ठाईस साल है, और दसवीं के साथ आईटीआई मांग लिया है, एक साल का एक्सपीरियंस मांग लिया गया है इसमें आपसे, है ना। लेकिन कहाँ पर, ऐसी कंपनी में जो iron ore mine owned by the integrated steel plant, ऐसे जहाँ पर आपने एक ऐसी जगह काम किया हो जो कि आयरन ओर माइन हो जिसको कि इंटीग्रेटेड स्टील प्लांट कोई चलाता हो, ठीक है। तो और आपके पास साथ में बनी बात है एन सी टी यानी आई टी आई वगैरह सर्टिफिकेट, इसी के सर्टिफिकेट को ये कहते हैं, ये होना चाहिए। एक्सपीरियंस नहीं मांगा, कोई परसेंटेज की बात नहीं करी, समझ गए। ये तो मैंने आपको बता दिया, पाँच साल की छूट एस सी एस टी को मिलती है, तीन साल की छूट जो मिलती है वो ओबीसी नॉन क्रिमिनल को मिलती है, और दस साल की छूट मिल जाती है आपके पर्सन विद बेंचमार्क डिसेबिलिटी को, है ना, ये रहे वो, है ना। और एक्स सर्विसमैन को भी उनके हिसाब से छूट मिल जाती है, पाँच तीन साल की छूट मिलती है। Departmental कैंडिडेट को भी दस साल की छूट मिली, मैंने पहले बता दिया था। अब देखो यहाँ पर क्या है ना, इन्होंने हाइट वगैरह भी रखी है। जैसे मान लो अगर आप मेल हो और अगर आप फीमेल हो तो देखो मेल के लिए इन्होंने हाइट क्या बोला है, एक सौ पचपन सेंटीमीटर, अगर वो इंजीनियर है तो इंजीनियरिंग चीज़ों के लिए अप्लाई कर रहा है या इंजीनियर है, और नॉन इंजीनियरिंग के लिए अप्लाई कर रहे हो तो डेढ़ सौ सेंटीमीटर आपकी चल जाएगी। लेकिन लड़कियों के लिए एक ही हाइट है, एक सौ तिरालीस सेंटीमीटर। वजन आपका पैंतालीस के जी होना चाहिए हाइट के हिसाब से, और इनका पैंतीस के जी होना चाहिए। चेस्ट आप देखोगे तो यहाँ पर बहत्तर सेंटीमीटर बिना फुलाए और फुलाने के बाद पचहत्तर सेंटीमीटर होना चाहिए, है ना। महिलाओं में ये पचहत्तर होना चाहिए और फुलाने के बाद सेवेंटी नाइन सेंटीमीटर होना चाहिए, ठीक। चलिए, हालांकि आर्मी वगैरह में महिलाओं के लिए चेस्ट नहीं होती है, वो नहीं नपती है, बाकी सबके लिए नपती है, ठीक है। अब आ जाते हैं धीरे से सिलेक्शन प्रोसीजर पर। देखो तो ये जो एग्जीक्यूटिव पोस्ट थी अपनी, ये यहाँ से यहाँ तक की है। देखो जरा, पहले मैं इन तीनों की बात करता हूँ, फिर मैं इन तीनों की बात कर दूंगा आपसे, ठीक है। ये सारे के सारे कौन है, ये एग्जीक्यूटिव पोस्ट वाले हैं। देखो इनके लिए ये बोला है, तीनों के लिए है ना, तीनों के लिए एक ही बात कही गई है। तो इनका क्या होगा, आ, इनका on the basis of selection होगा, इनका इंटरव्यू के बेस पर आपको दिख रहा है, सीधे इंटरव्यू होगा। द और जो मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स रहेगा इंटरव्यू का वो पचास परसेंट जनरल और ईडब्ल्यूएस के लिए और चालीस परसेंट रहेगा इनके लिए, है ना। Final selection, the merit list will be drawn up based on the performance of the candidate in the interview. तो जैसा आप इंटरव्यू में परफॉर्म करेंगे वैसी मेरिट लिस्ट बनेगी। फिर ये कोई मतलब की नहीं बात है कि दो हो या तीन हो, क्या हो कैसा हो, तो मतलब आपका सिर्फ इंटरव्यू होने वाला है। नीचे वालों को भैया ऐसा इन्होंने साफ साफ बोला कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट ले लेंगे अपन, है ना। जैसे Medical Officer, मेडिकल या assistant safety, assistant manager safety के लिए जो अप्लाई करने जा रहे हैं, इनका तो आ, पहले कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा फिर इंटरव्यू होगा। और इसका आप रेशियो देख लो, जो लोग आ, निकालेंगे है ना, तो मतलब क्या कहते हैं सीबीटी जो निकालेंगे वो मतलब सीबीटी और इंटरव्यू का रेशियो इस तरह से कि eighty into eighty is to twenty है। मतलब अगर अस्सी प्रतिशत वजन सीबीटी का है तो बीस प्रतिशत वजन आपका इंटरव्यू का, मतलब सबसे ज़्यादा वजन तो अस्सी प्रतिशत ही है, तो वो आपको देखना है थोड़ा सा, सिलेबस वगैरह भी आपको पता चल जाएगा। अब आ जाते हैं भैया हमारे कहाँ, ये NON-EXECUTIVE. देखो सबके लिए एक ही बात कही इन्होंने कि हम ऑनलाइन टेस्ट लेंगे और ऑनलाइन टेस्ट लेने के बाद हम स्किल टेस्ट ले लेंगे, ठीक है। लेकिन स्किल टेस्ट आपका सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर का है, सारा खेल आपका सीबीटी यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट है, हंड्रेड परसेंट मेरिट लिस्ट उसी पे बननी है। लेकिन स्किल टेस्ट या ट्रेड टेस्ट जो है ये आपको सिर्फ क्वालिफाई करके दिखानी है, है ना। आपका जो ऑब्जेक्टिव पेपर है, जो सीबीटी पेपर है पूरा ऑब्जेक्टिव है, है ना। यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग भी रहेगी। क्वालिफाइंग मार्क्स इतना रखा गया है कि सीबीटी अगर निकालनी है तो अगर आप जनरल से हो तो आपको जनरल और ईडब्ल्यूएस वाले तो फिफ्टी परसेंटाइल और बाकी सबके लिए फोर्टी परसेंटाइल, इतने में आपका रिटर्न निकल जाएगा, फिर आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा, ठीक है ना, ये सभी के लिए। तो ये हो गया भैया। मान लो आप सिलेक्ट हो गए, सिलेबस अभी बता रहा हूँ मैं, है ना, कि इनका क्या रहेगा। अब मान लो अगर आप सिलेक्ट हो गए तो ये जो हमारे पूरा एग्जीक्यूटिव ब्रांच है, देखो जरा ध्यान से, तो इनका प्रोबेशन पीरियड एक साल का है। अब अगर आप Mining Foreman या Mining Mate या Surveyor या Operator cum Technician बॉयलर या अटेंडेंट कम Technician बॉयलर के लिए अप्लाई करते हो तो एक साल का एक्सपीरियंस, एक साल का मतलब प्रोबेशन पीरियड है, मतलब एक साल आपको सिखाएंगे ऐसा है। लेकिन अगर आप operator cum technician electrical, mining या फिर अटेंडेंट कम Technician के लिए अप्लाई करते हो, ये जो तीन लिखे हैं, तो आप समझ जाओ पहले तो आपको दो साल की ट्रेनिंग देंगे, उसके बाद एक साल का प्रोबेशन, यानी तीन साल का काम है आपका टोटल, ठीक है ना। पहले तो आपको तीन साल तो आप सीख ही रहे हो, सैलरी वगैरह आप यहाँ पे देख सकते हो। मैंने कहा था आपको सीनियर Consultant नब्बे हज़ार, Consultant अस्सी हज़ार, सीनियर Medical Officer सत्तर हज़ार, Medical Officer और ये सब जितने भी हैं असिस्टेंट मैनेजर सेफ्टी पचास से साठ हज़ार तक उठाएंगे। और फिर यहाँ जब आप नीचे उतरोगे, ये NON-EXECUTIVE POST है यहाँ पर, है ना, नॉन एग्जीक्यूटिव है ये, ये जो नीचे लिखी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो Surveyor, फोरमैन और Operator cum Technician, boiler, Trainee, electrical और Mining, इन सबको जो है छब्बीस से इतना मिलेगा। वहीं पे Mining Mate और अटेंडेंट कम Technician और अटेंडेंट कम बॉयलर वाले को जो है पच्चीस हज़ार से शुरुआत होगी। वो कितने से भी हो क्या फ़र्क पड़ता है, ठीक। अच्छा, अब जो बंदे Operator cum Technician, Trainee electrical या Mining या फिर अटेंडेंट कम ट्रेनिंग के लिए फॉर्म भर रहे हैं, इनको दो साल का इनका मालूम है ना आपको पहले जो ट्रेनिंग है, तो इनको जब ट्रेनिंग रहेगी तो कुछ तो मिलना चाहिए। तो हर महीने Operator वाले आदमी को जो Operator के लिए सेलेक्ट होगा उसको हर महीने सोलह हज़ार मिलेंगे पहले साल, और दूसरे साल की जब ट्रेनिंग शुरू होगी तो हर महीने अठारह हज़ार मिलेंगे। वहीं अटेंडेंट को पहले साल हर महीने बारह हज़ार और दूसरे साल हर महीने पंद्रह हज़ार। दो साल की आपकी ट्रेनिंग इस तरह से कटेगी भाई। फीस की बात कर लेते हैं भैया, तो देखो जो लोग एग्जीक्यूटिव पोस्ट के लिए अप्लाई करेंगे, वो जितनी भी एग्जीक्यूटिव पोस्ट है वो ये जो नीचे लिखे हैं ये सारी NON-EXECUTIVE है। तो एग्जीक्यूटिव वालों को भैया ऐसा है कि अगर आप General EWS OBC तो सात सौ रुपये देने हैं, और अगर आप S C S T Departmental ex serviceman से आते हो तो दो सौ रुपये देने हैं। अब इसमें आ जाओ फॉर NON-EXECUTIVE में। NON-EXECUTIVE में एस थ्री और एस वन दो पोस्ट नजर आ रही है। अब एस थ्री कौन सी भी थोड़ा सा आपको बता देता हूँ ऊपर चल के, ये देखो यहाँ दिख जाएगा, देखो दिख रही, ये देखो, ये देखो एस थ्री दिख रही, एस थ्री, एस थ्री, ये ये एस थ्री देख लो यहाँ पे। एस थ्री में कौन कौन आ गया पहले देख लो, Operator cum Technician boiler, Operator cum Technician Trainee electrical, Operator cum Technician Trainee Mining और Mining Foreman या Surveyor, यहाँ तक के लोग एस थ्री में आते हैं, ठीक है। तो एस थ्री को आप देखोगे अगर इन पोस्ट के लिए भरा तो पाँच सौ रुपये अगर आप General EWS OBC से आते हैं, और डेढ़ सौ रुपये अगर आप S C S T P W D Departmental ex serviceman से आते हैं। अब बचा ग्रेड एस वन, तो एस वन आपको नजर आ रहा होगा, ये रहे तीन, वो Mining Mate है, अटेंडेंट कम Technician हो गया और आपका अटेंडेंट कम Technician बॉयलर हो गया। तो इनके लिए आपको दिख ही रहा होगा। General वाले, EWS वाले, OBC वालों के लिए तीन सौ रुपये, S C S T P W D Departmental ex serviceman के लिए सौ रुपये। अप्लाई करने के बाद मैं हमेशा आपसे कहता हूँ, हमेशा ऑनलाइन जा करके भरवा दो, ज़्यादा अच्छा है। अपना प्रिंट आउट जरूर निकाल लेना एप्लीकेशन फॉर्म का, क्योंकि उसको आपको वहाँ पर सबमिट करना पड़ेगा, दिखाना पड़ेगा जब आपका स्किल टेस्ट या ट्रेड टेस्ट हो या इंटरव्यू होगा आपका, ठीक है ना। और टेस्ट स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से है, ये देखिए जरा। तो Medical Officer जो E one, Medical Officer E one, ये असिस्टेंट, इन सबको दिख रहा है। यहाँ पे देखो जरा, Medical Officer के लिए साठ मिनट का पेपर होगा, उसमें उसके एम बी बी एस और लोकल रीजनिंग पूछेंगे। ऐसे Medical Officer ई वन दूसरा जो है वो भी सेम ही है पूरा, उसमें professional knowledge test O M B B S और ओ एच एस का भी रहेगा और लॉजिकल रीजनिंग भी आएगा। असिस्टेंट मैनेजर सेफ्टी के लिए अप्लाई करने वाले डेढ़ सौ मिनट का आपका टेस्ट होने वाला है, उसमें पार्ट ए पार्ट बी पर ये बटा हुआ है। तो डेढ़ सौ मिनट में से पचहत्तर मिनट तक तो पार्ट ए चलेगा, फिर बाकी पचहत्तर मिनट पार्ट बी चलेगा। पार्ट ए में आपके पास general awareness, logical reasoning, quantitative aptitude और वर्बल एबिलिटी है। वहीं पार्ट बी में आप देखोगे आपसे डोमेन नॉलेज है, आपसे जुड़ी हुई चीज़ें बात यहाँ पर ही कर लेंगे, ठीक है। और फिर आ जाओ Operator cum Technician, boiler, Mining, Mining Foreman, Surveyor, इन सब के लिए नब्बे मिनट का पेपर है, एक ही पेपर है, है ना। और यहाँ देख लो जरा, ये सब आएगा इनके में, वर्बल एबिलिटी है ना, verbal ability, quantitative aptitude, general knowledge, logical reasoning, quantitative aptitude, दो दो बार लिख दिया इन लोगों ने यहाँ पे, है ना, ये दो बार आ गया यहाँ पे, पक्के से मिस प्रिंट हुआ है, देख रहे हो जरा। और डोमेन नॉलेज का जो भी आपसे पूछ लें। और बाकी बच्चे भैया mining mate, attendant cum technician boiler वाला और अटेंडेंट कम टेक्नीशियन Trainee वाला, इन सब के लिए नब्बे मिनट का पेपर है और ये सब आ रहा है यहाँ पर, ठीक है। Verbal ability, general knowledge, logical reasoning, quantitative aptitude, quantitative aptitude, इतना टा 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 टा, फिर आ जाता है डोमेन नॉलेज, ठीक। सारे क्वेश्चन एक इक्वल मार्क्स के हैं, नेगेटिव मार्किंग रहेगी, एक चौथाई मार्क्स कट जाएंगे। आपको ध्यान से देखना है। यहाँ पर एक बात लिखी, कट ऑफ जो है वो आपका इंडिविजुअल टेस्ट भी आपको पार करना पड़ेगा और टोटल स्कोर से भी पार करना पड़ेगा। इसका मतलब समझते हो, इसका मतलब ये है कि सेक्शनल कट ऑफ है, मतलब हर सेक्शन आपको पार करना पड़ेगा, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट बात है। और फिर ओवरऑल भी कट ऑफ बनाएंगे ये लोग, हाँ हाँ हाँ, बड़ी झंझट हो जाएगी। सिलेबस यहाँ पे देख सकते हैं भैया, जो नॉन टेक्निकल सेक्शन है वो यहाँ पे रहा कि भैया ये सब चीज़ें कुछ लिखा नहीं इन्होंने, ऐसा चिंता मत करिए कि बहुत कुछ खास लिख दिया है, ठीक है। और क्या लिख दिया, candidate will have to produce a copy of the these conversion norm. अच्छा, मतलब जैसे सीजीपीए में है ना किसका, तो उसको कन्वर्जन नॉर्म्स का जो है कॉपी दिखानी पड़ेगी वहाँ पे। और नहीं भी है मान लो कॉपी, तो आपको सीजीपीए जैसे मान लो किसी का एट पॉइंट थ्री है टेन में से, तो इस एट पॉइंट थ्री को तिरासी परसेंट मान के आपको भर देना है, समझ गए। अच्छा, किसी ने अगर दूर से पढ़ाई करी है तो दूर से का मतलब होता है डिस्टेंस, अगर पढ़ाई करी है आपने, आप कॉलेज नहीं गए, दूर से पढ़ रहे थे, प्राइवेट पढ़ रहे थे, करस्पॉन्डेंस कोर्स था या ऑफ कैंपस था, है ना, वही प्राइवेट इसे ही कहते हैं, तो आप एलिजिबल नहीं हो इसको भरने के लिए, इसको आपका ध्यान रखना है, ठीक है ना। एक से ज़्यादा पोस्ट के लिए अगर आप एलिजिबल है तो सोच समझ के भरें, यही यहाँ पर लिखी हुई है बात, तो ज़्यादा अप्लाई ना करें। कोई अगर सरकारी आदमी इसको अप्लाई करना चाहता है तो उसे एनओसी देना पड़ेगा। अब आ जाइए भैया, देखिए फॉर्म खुलने वाले हैं सोलह अप्रैल से, अभी खुले नहीं हैं, तो परेशान मत होइए, अब तक अपनी तैयारी कर लीजिए। और सात मई इसकी लास्ट डेट है, ठीक है। मैं पीडीएफ वगैरह सब दे रहा हूँ आपको, जितने अच्छे देखना आप इसे देख सकते हैं। इसमें कोई अपडेट आएगा तो मैं यहीं पर बताऊंगा, इसीलिए मेरे साथ जुड़े रहें, यहाँ पर चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़े रहें, है ना। इंस्टाग्राम पेज भी है जहाँ पे मैं अपडेट देता रहता हूँ, शॉर्ट्स भी देखते रहा करो, क्योंकि भाई मैं शॉर्ट्स में जैसे छोटी छोटी जानकारी शॉर्ट्स में देता हूँ, तो आप वहाँ पे भी नज़र रखा करें। और यहाँ पर और भी बहुत सारे वीडियोज़ मैंने बताए हैं, उनको जाकर के चेक कर लीजिए, उनकी डेट ना निकल जाए, है ना, नहीं तो फिर बाद में बहुत करती है। और मैंने पूरे डिटेल में बताया, डबल स्पीड में सुन लो अब आपको ज़्यादा लगता तो, लेकिन काम तो खत्म करो, है ना, जॉब इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए, जय हिंद जय भारत। आपने सुना, और कि शेयर भी कर दीजिएगा किसी, अगर आपके काम का नहीं है तो जिसके काम का उसको भेज दीजिए, है ना, भेजते रहना चाहिए ताकि वो भी आपकी मदद करता रहे, ठीक है। आ, बस ठीक है, नहीं हम यहाँ पे किसी मूवी का वो नहीं बना रहे कि मैं एक की मदद करूँ तो तुम आगे तीन की मदद करो और ऐसे करते करते हम पूरी दुनिया की मदद कर लेंगे, नहीं वो नहीं कर रहे अपन, है ना। आ, वैसे कर भी ले तो क्या बुराई है, ठीक है। चलिए, जो भी जैसा भी है, जय हिंद जय भारत, मिलते हैं अगले वीडियो में।